नमस्कार दोस्तों, अब हम शुरुआत करेंगे हमारी जो gs drishti की भारतीय इतिहास की जो किताब थी उसके थर्ड तीसरे पार्ट से। तो अब यहाँ से शुरुआत करते हैं सम्राट अशोक से। सम्राट अशोक, जिनका अशोक के शिलालेख से हमें क्या मिलता है, अशोक के अभिलेख से हमें मिलता है शिलालेख है, गुहा लेख है, स्तंभ लेख है। ये विभिन्न लेखों का एक समूह है जो आठ स्थानों से प्राप्त और अधिकांशतः प्राकृत भाषा और ब्राह्मी लिपि में है। और भाब्रू, वैराट और स्तंभ लेख में अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट कहा है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं पांच मैत्रीपूर्ण संबंध वाले यवन राजा और तेरहवां शिला। इसमें मिस्र, तुर्माय, तुर्मय, टालमी, फिलाडेल्फिया, अलेक्जेंडर, एपिरस, सीरिया जो है उसमें अंतियोक, एंटियोक टू और थियोस है, और सायरीन मग है, और मैसिडोनिया, मकदूनिया और अंतिकिनी और एंटीगोनस है। और कलिंग युद्ध अशोक के राज्यकाल की पहली घटना थी और विजेता इसमें अशोक था। इसके स्रोत तेरहवें तेरहवां शिलालेख में है और अशोक के राज्याभिषेक के आठ वर्ष के पश्चात दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में घटित हुआ था। अब यहाँ पर कुछ प्रांत है और उनकी राजधानी दी हुई है। उत्तरापथ तक्षशिला, अवंती तट उज्जैनी, कलिंग तोशाली, दक्षिणापंथ सुवर्णगिरी, पाच्या या पूर्वी पाटलिपुत्रा और प्रदेश। अब आते हैं हम लोग सोहगौर ताम्रपत्र अभिलेख गोरखपुर में मिले हैं और महास्थान अभिलेख बोंगार बांग्लादेश में मिले हैं। अकाल के समय जब अन्नागार से मुक्त अनाज का वितरण किया जाता है तो इससे संबंधित ये चीज़ें मिली हैं। न्यायालय, धर्मस्थलीय दीवानी न्यायालय, कंटक शोधन, फौजदारी न्यायालय, गुप्तचर जो है उसके संस्था एक ही स्थान पर रहने वाले, संचरा प्रत्येक स्थान पर भवन करने वाले। अब हम लोग पढ़ेंगे मेगास्थनीज के बारे में। नगर प्रशासन, पाटलिपुत्रा नगर का प्रशासन तीस सदस्यों वाली छह समितियों के द्वारा होती थी। प्रत्येक समिति में पांच सदस्य थे। तीसरी समिति जनगणना का हिसाब करती थी। छठी समिति बिक्री की वसूलना और करों की चोरी पर मृत्युदंड था। नगर के पदाधिकारियों का नाम था एस्टिनोमाई। भारतीय समाज जो था वो सात श्रेणियों में विभाजित था। दार्शनिक, कृषक, पशुपालक, कारीगर, योद्धा, निरीक्षक और मंत्री। दास प्रथा के प्रचलन का अभाव था। कोई भी व्यक्ति न तो अपनी जाति से बाहर विवाह कर सकता था, न ही उससे भिन्न पेशा अपना सकता था। चाणक्य, ऋषि चणक ने अपने पुत्र का नाम चाणक्य रखा। कौटिल्य तथा विष्णुगुप्त नाम ही साम्यता चाणक्य से की जाती है। पुराणों का नाम द्विदर्ज द्विदर्शभ श्रेष्ठ ब्राह्मण जिसे कहते हैं। अर्थशास्त्र, शासन के सिद्धांतों की पुस्तिका और राज्य के सप्तांग सिद्धांत की व्याख्या। सप्तांग क्या कहलाता है? राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड और मित्र। कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन, महत्वपूर्ण तथ्य एग्जाम से संबंधित। जेम्स फिलिप्स अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में इसने अशोक के सर्वप्रथम अशोक के अभिलेख को पढ़ने वाला विद्वान यही जेम्स प्रिंसेप था। खरोष्टी लिपि दाएं से बाएं की तरफ लिखी जाती है, ये जो लिपि है।
अनुराधापुर, श्रीलंका। पाक अशोक ब्राह्मी लिपि का साक्ष्य। अशोका का नाम मास्की, गुर्जरा, नेतुर एवं उडेल उडेगोमलम के लेखों में। इंडिका के लेखक मेगास्थनीज सेल्यूकस निकेटर के दूत हैं। तक्षशिला मौर्य काल की शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र। मौर्य काल के प्रथम मौर्य काल के प्रमुख व्यक्ति और उनके अन्य नाम। चंद्रगुप्त को सेंड्रोकोटस कहते थे, बिंदुसार को अमित्रघात कहते थे, अशोक को पियदसी कहते थे, चाणक्य को विष्णुगुप्त कहते थे। कुछ अन्य संबंधित तत्व हैं अर्थशास्त्र। पति द्वारा परित्यक्त पत्नी के लिए विवाह विच्छेद की अनुमति, बहुत समय तक पति के विदेश में रहने या उसके शरीर में दोष होने पर पत्नी का त्याग कर सकती थी। विदेशियों का भारतीय समाज में मनु द्वारा वात्य क्षत्रिय कहकर प्रवेश। सारनाथ स्तंभ, इस स्तंभ के शीर्ष भाग को सिंह चतुर्मुख कहा जाता है। इसका निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था। इसकी प्रकृति भारत सरकार के अपने प्रतीक चिन्ह के रूप में स्वीकार है। ये सारनाथ स्तंभ, इसके बारे में भी बहुत ज़्यादा विवाद भी हुआ था। स्तंभ के शीर्ष पर सिंह की आकृति शक्ति का प्रदर्शन है, करती है और इसमें कुछ परीक्षा उपयोगी दृष्टि से है। योद्धियों के सिक्के का अंकन मिलता है कार्तिकेय का। उत्तर पश्चिम भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन करवाया था हिंद यवन राजाओं ने। बाल विवाह की प्रथा प्रारंभ हुई थी कुषाण काल प्रथम सदी में। शीशे के सिक्के जारी किए थे इस जो सेकंड ने। और संकर्थन और वासुदेव अंकित है अगात अगाथोक्लीस के सिक्के पर। अफगानिस्तान का बामियान प्रसिद्ध था बुद्ध प्रतिमा के लिए, जहाँ पर अभी उन लोगों ने कुछ नष्ट भी किया हुआ है इन चीज़ों को। पहले ईरानी शासक जिसने भारत के कुछ भाग को अपने अधीन किया, डेरियस प्रथम इसको कहते हैं। और मौर्योत्तर काल, रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख। मौर्योत्तर काल के बारे में ज़्यादा जानकारी हमें इस जूनागढ़ अभिलेख से मिलती है। मौर्योत्तर गुजरात के गिरनार पर्वत पर प्राप्त है। इसकी भाषा सांस्कृतिक और लिपि ब्राह्मी है। संस्कृत अभिलेखों में सर्वाधिक प्राचीन इसे कहा जाता है और संस्कृत संस्कृत काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना है। मुख्य उद्देश्य सुदर्शन झील के बांध के पुनर्निर्माण का विवरण रखना। अब कलिंग के शासक के बारे में बात करते हैं। इसके संस्थापक महामेघ वाहन थे। खारवेल महानतम सम्राटों में एक हाथी गुम्फा अभिलेख के अनुसार और पांड्य शासक के गधे से हल चलवाया और जैन धर्म के प्रति इनका झुकाव था। कुजुल फडफिसेस केवल तांबे के सिक्के जारी कर सिक्के को धर्म धर्मथीदस और धर्मथिक उत्तीर्ण किया था। विम फेडफिसस इसने स्वर्ण और तांबे के सिक्के चलाए। ये BPSC में पूछा हुआ क्वेश्चन है। स्वर्ण और तांबे के सिक्के चलाए। सिक्के पर शिव, त्रिशूल और नंदी की आकृति थी। कुषाण वंश कनिष्क दरबार में नागार्जुन पार्श्व चरक सिक्कों के पर बुद्ध का अंकन। आश्रित विद्वान वसुमित्र सारनाथ में बौद्ध अभिलेख मिले हैं। राजकवि अश्वघोष थे। शक संबंध अठहत्तर ईस्वी का प्रारंभ। गांधार शैली कनिष्क के काल में विकास, भारतीय यूनानी आकृति का सम्मिलित शैली, प्रमुख संरक्षक शक और कुषाण और मूर्तियां बनाने के लिए सदैव हरित स्तरित या शिष्ट चट्टानों का प्रयोग।
शुंग वंश के बारे में इसके संस्थापक पुष्यमित्र शुंग थे। भारद्वाज गोत्र के ब्राह्मण पाणिनि के अनुसार, पतंजलि के अनुसार पुष्यमित्र के पुरोहित और अंतिम राजा देवभूति और अयोध्या लेख पुष्यमित्र ने दो अश्वमेघ यज्ञ किए। सातवाहन वंश के बारे में वास्तविक राजधानी पैठन और प्रतिष्ठान, प्रारंभिक राजधानी अमरावती, सतकर्णी प्रथम, सतकर्णी उपाधि धारण करने वाले सातवाहन वंश के प्रथम राजा गौतमीपुत्र सत सातकर्णी विच्छिन्न होते चातुर्वर्ण के लिए फिर से स्थापित किया। वर्ण व्यवस्था का रक्षक, नासिक अभिलेख के अद्वितीय ब्राह्मण की उपाधि, वेदों के आश्रयदाता। गुप्त और गुप्तोत्तर काल, गुप्त वंश परिचय, लगभग 275 से 550 ईस्वी का शासन, स्थापना संस्थापक महाराज श्री गुप्त लगभग 275 ईस्वी पूर्व प्रथम शक्तिशाली शासक चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त प्रथम 319 से 335 ईस्वी तक का शासन किया था। इन्हें महाराज अधिकार की उपाधि मिली। गुप्त संवरण का प्रवर्तक था और समुद्रगुप्त विंसेंट स्मिथ ने भारतीय नेपोलियन की उपाधि दी थी समुद्रगुप्त को। समुद्रगुप्त को ही मिला था ये उपाधि, आप देख सकते हैं। प्रयाग प्रशस्ति, हरिषेक द्वारा प्रशंसागत वर्णन और समुद्रगुप्त के विजयों का उल्लेख। उपाधि पर पर क्रमांक, समकालीन दक्षिण भारत के नरेश, संबंधित राज्य, धनंजय, कुत्सलपुर, नीलराज, अवमुक्त, उग्रसेन, पाल्लका और विष्णु गोपा कांची। नव नवरत्न चंद्रगुप्त द्वितीय के महा महाकवि कालिदास, चिकित्सक धन्वंतरी, खगोल शास्त्री बारह मिहिर, कोशकार अमर सिंह, वास्तुकार शंकु, ज्योतिष क्षणपक, वैयाकरण वररुचि, जादूगर वेताल भट्ट और कूटनीतिक घटकपर। कुमारगुप्त प्रथम उपाधि महेंद्रादित्य चंद्रगुप्त द्वितीय की पत्नी ध्रुव देवी से उत्पन्न सर्वाधिक प्राप्त गुप्त कालीन अभिलेख इसी के समय के हैं। ताम्रपत्र धनदेह, दामोदरपुर और वैग्रा वैग्राम से प्राप्त स्वर्ण, रजत और ताम्र मुद्राएँ और विसलट अभिलेख गुप्तों की वंशावली कुमारगुप्त। और अब आते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय पर। इसका अन्य नाम देवपुत्र देवराज देवश्री है। इसने उपाधि धारण की थी विक्रमादित्य सकरा और शक विजेता का महरौली लेख जो है वो विष्णुपद पर्वत पर विष्णु ध्वज की स्थापना की वर्तमान में कुतुब मीनार के समीप है, जो चंद्र का नामक राजा की उपलब्धियों का वर्णन है। चंद्र का समीकरण गुप्तवंशी शासक चंद्रगुप्त द्वितीय से है और पश्चिम भारत के अंतिम शक राजा रुद्र सिंह तृतीय को परास्त किया था और पश्चिम भारत में शक सत्ता का उन्मूलन किया था। शकों को हराने के उपलक्ष्य में चांदी के सिक्के चलवाए और समकालीन चीनी यात्री फाहियान था। स्कंदगुप्त उपाधि से क्रमादित्य कहते स्वर्ण सिक्के मुखभाग में धनुष मान लिए राजा की आकृति, पृष्ठभाग में पद्मासन में विराजमान लक्ष्मी और श्रीकंद स्कुप्त उत्कीर्ण है। हुनों का पहला आक्रमण इसी स्कंदगुप्त के राज्य काल में हुआ था और इसमें स्कंदगुप्त विजयी रहा था। कुछ सिक्कों के ऊपर गरुड़ ध्वज और क्रमादित्य अंकित है। तोरमान भारत के दूसरे हुन आक्रमण के नेता एरन, वारा प्रतिमा का पर खुदा हुआ लेख धन विष्णु, तोरमान की का सामंत और महिरकुल तोरमान के पुत्र और उत्तराधिकारी। अर्थव्यवस्था ताम्रलिपि ताम्रलिप्ति बंगाल के एक प्रमुख बंदरगाह, दक्षिण भारतीय व्यापार का संचालन, दक्षिणी पूर्वी एशिया, चीन, लंका, जावा, सुमात्रा के व्यापारी। भड़ोच पश्चिमी भारत का एक प्रमुख बंदरगाह और पश्चिमी देशों के साथ समुद्री व्यापार। श्रेणियाँ, विशेष महत्व के संगठन, विदेशियों द्वारा व्यापार के समुचित संचालन हेतु व्यवस्था, अपने सदस्यों पर न्यायिक अधिकार, सदस्यों को के वेतन, काम करने के नियमों, मानकों और कीमतों का निर्धारण, प्रत्येक श्रेणी का अपना प्रमुख और अपने नियम और स्वनिर्मित। प्रवरसेन दो सौ पचहत्तर से तीन सौ पैंतीस ईस्वी पूर्व ये थे, वाकाटक वंश के थे, सम्राट की उपाधि मिली थी और इन्होंने चार अश्वमेध यज्ञ किए थे। न्याय दर्शन प्रवर्तक गौतम अक्षपाद। न्याय का शाब्दिक अर्थ तर्क और निर्णय, सोलह पदार्थों और और तत्वों का अस्तित्व, संख्या ज्ञान प्रतिपादित महर्षि कपिल और सिद्धार्थ आत्मा का अवगमन और अज्ञानता ही दुखों का कारण है। वेदांत दर्शन में भारतीय विचारधारा की पराकाष्ठा के तीन आधार थे, उपनिषद, ब्रह्मसूत्र और भगवती भगवत गीता। दर्शन, योग, पतंजलि, वैशेषिक, कनाद, पूर्व मीमांस, जैमिनी, उत्तर मीमांस, बादरायण, अद्वैतवाद, शंकराचार्य, विशिष्टता विशिष्टताद्वैत, रामानुजाचार्य, द्वैत साध, मध्वाचार्य, नव्य न्याय, गणेश गंगेश उपाध्याय। उदंग, भूमि कर भाग पर एक बटे छः भू राजस्व की दर। हाँ, विद कमगान प्राचीन भारत में सिंचाई कर, कौशेय रेशम का प्रयास, संस्कृत गुप्तकालीन उच्च लोगों की भाषा, लोह के उपकरण के हेतु प्रसिद्ध, मृच्छकटिकम शूद्रकों की रचना, शतरंज गुप्तकाल के दौरान अद्भुत खेल। गुर्जर जाति के प्रथम उल्लेख ऐहोल लेख में गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक था नागभट प्रथम। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था दंतदुर्ग। हर्ष ने अपनी राजधानी स्थानांतरित की थानेश्वर से कन्नौज में। मौखरी शासकों की राजधानी कन्नौज थी। ऐहोला प्रशस्ति पुलकेशिन द्वितीय तथा हर्ष के मध्य युद्ध का वर्णन। यह युद्ध नर्मदा नदी के तट पर लड़ा गया था जिसमें हर्ष पराजित हो गया था। वेनसांग हर्ष के समय में सर्वप्रथम घटना ह्वेनसांग का भारत आगमन। तांग शासकों की राजधानी चंगन से भारतवर्ष के लिए प्रस्थान। प्रसिद्ध ग्रंथ सी यू की और भीनमाल की यात्रा। यात्रियों के रा, का राजकुमार की उपाधि। छह सौ सैंतीस ईस्वी में नालंदा विश्वविद्यालय का दौरा। उल्लेख मथुरा सूती वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध, वाराणसी रेशमी वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध था। त्रिकोणीय संघर्ष राष्ट्रकूट पाल गुर्जर प्रतिहार अंतिम रूप से सफल हुआ था। शंकराचार्य स्थापित मठ उत्तर में ज्योतिर्मठ उत्तराखंड, पश्चिम में द्वारिका गुजरात, पूर्व में पुरी उड़ीसा और दक्षिण में श्रृंगेरी कर्नाटक। हर्ष के समय प्रति पांचवें वर्ष प्रयाग में संगम क्षेत्र में आयोजित समारोह था महामोक्ष परिषद। महामोक्ष परिषद के छठे समारोह में प्रयाग में उपस्थित विदेशी यात्रा था विदेशी यात्री था ह्वेनसांग। प्राचीन कालीन चीनी लेखकों द्वारा भारत को दिया गया नाम युनतु थियानतु। नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट किया था बख्तियार खिलजी के नेतृत्व में। प्राचीन चार धाम में बद्रीनाथ, द्वारिका, पुरी, रामेश्वरम।
प्राचीन भारत में स्थापत्य कला। मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित चंदेल राजाओं का निर्मित निर्मित मंदिर। मंदिरों का निर्माण शैली नागर, यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल। खजुराहो के मंदिर, अन्य मंदिर चौसठ योगिनी ब्रह्मा दुल्हादेव मंदिर, जिननाथ मंदिर, कंदरिया महादेव मंदिर जो है सर्वोत्तम मंदिर है, उसमें खजुराहो में ये निर्मित मंदिर था। पचासीवें मंदिरों के निर्माण का उल्लेख वैष्णव, शाक्त, शैव और जैन धर्मों से संबंधित था और मातंगेश्वर मंदिर भगवान शिव को समर्पित था। गुफा मंदिर एलिफेंटा, कुल सात गुफाएँ, पाँच हिंदू गुफाएँ, दो गुफा बौद्ध धर्म की। मंदिर निर्माण राष्ट्रकूट शासकों के द्वारा त्रिमूर्ति शिव की प्रतिमा स्थापित और औरंगाबाद जिला महाराष्ट्र प्रसिद्धि शैल शैलीकृत गुफा मंदिर एलोरा में ये थी। कुल चौंतीस शैलीकृत गुफाएँ हैं, एक बटा बारह बौद्ध धर्म से संबंधित थे, तेरह बट से उनतीस हिंदू धर्म से, तीस से चौंतीस जैन धर्म से। कैलाश मंदिर शैलीकृत स्थापित द्रविड़ शैली, कृष्ण प्रथम राष्ट्रकूट की निर्माता। निर्माण नरसिंह देव देववर्मन प्रथम चोटगा। सूर्यदेव का मंदिर कोणार्क में है। ये सात अश्वों की स्वतंत्र मूर्तियाँ हैं। निर्माण काल तेरहवीं शताब्दी। मंदिर का आधार विशाल चबूतरा है, चारों ओर पत्थर तराशे हुए हैं। सेना सेनागिरी स्थान दातिया मध्य प्रदेश के निकट। विशेषता जैन धर्म का पवित्र स्थान, चारों ओर सफेद जैन धर्म। वर्तमान संदर्भ सतहत्तर जैन मंदिर पहाड़ी पर छब्बीस गाँव, कुल एक सौ तीन संख्या थी। इसमें अन्य तत्व ये संतावनवा मंदिर था। मुख्य मंदिर पहाड़ी पर स्थित था। भगवान चंद्र भानु से संबंधित है ये मंदिर। स्थान निर्माण मंदिर दिलवाड़ा जैन मंदिर माउंट आबू में भीमदेव प्रथम के सामंत विमल शाह के द्वारा निर्मित किया गया था। पालीताला जैन मंदिर शत्रुंजय पहाड़ी भावनगर में, मढ़ौरा सूर्य मंदिर गुजरात में भीमदेव प्रथम के द्वारा, रथ मंदिर महाबलीपुरम में पल्लव शासक के द्वारा, बृहदीश्वर मंदिर तंजौर में राजराज प्रथम के द्वारा, विरुछाप मंदिर हम्पी में, पंचायतन मंदिर रचना शैली किसी देवता के साथ चार अन्य देवताओं का मूर्ति का समूह। दक्षिण भारत चोल चालुक्य पल्लव और संगम युग में था। तीन संगम था। प्रथम संगम स्थान मदुरई अगस्त ऋषि, द्वितीय संगम स्थान मदुरई और नक्कीकारर, तृतीय स्थान कटा कपाटपुरम और अलवकाई और अध्यक्ष अगस्त ऋषि और तोलकापियरम। तोलकापियरम द्वितीय संगम का एकमात्र अवशिष्ट उद्यतन उपलब्धि तमिल साहित्य का प्राचीनतम ग्रंथ। प्रणयकर्ता तोलकापियर अगस्त ऋषि के बारह शिष्यों में एक व्याकरण ग्रंथ शैली सूत्र शैली में रचना। काव्यास्त्र का एक उच्च कोटि का ग्रंथ। शिल्पाधिकारम इंग्लो ऑडिटर संगम साहित्य का महत्वपूर्ण महाकाव्य। एंग्लो ऑडिटल का वर्णन चोल नरेश कारिकाल का पौत्र कावेरी पट्टनम के धनाढ्य व्यापारी का पुत्र कोवलन एवं उसकी पत्नी कानगी से संबंधित मार्मिक कथा का विवरण। अब नटराज की शिव की मूर्ति प्रति बड़ी संख्या में प्राप्त हुई थी यहाँ पर और प्रायः चतुर्भुज आकार के थे। चोल शासक राजराज वन उत्तरी श्रीलंका को जीतकर अपने राज्य में मिला लिया था। विजित क्षेत्रों में अनुराधापुरम स्थल को नष्ट किया था और पोलनपुरम राजधानी गया और जगन्नाथ मंगलम है।
तल्लकोलम युद्ध, राष्ट्रकूट बनाम चोल, कृष्ण थ्री बनाम पारंगत, विजेता कृष्ण थ्री, परिणाम राष्ट्रकूटों का तंजौर पर अधिकार, राजेंद्र प्रथम। चोल शक्ति का चरमोत्कर्ष काल था। बंगाल की खाड़ी चोल झील में बदल दिया, संपूर्ण सिंघल द्वीप को जीत लिया, उत्तरी पूर्वी भारत पर आक्रमण, पवित्र गंगा जल लाने हेतु पाल शासक प्रतिहार को हराया, गंगेकोंड चोल की उपाधि, गंगे गंगेकोड चोलपुरम की नई राजधानी और चोल गंगम का निर्माण। इसमें समिति वरियम गाँव के देखरेख करने वाली कार्यकारी समिति टोड वरियम उद्यान का प्रशासन का कार्य संवत्सर वारियम वार्षिक समिति एरिवारियम तालाब समिति पूर्णवारियम सवर्ण समिति पल्लव शासक सिंह विष्णु अवनी सिंह की उपाधि काशा कुंडी दानपत्र के अनुसार चोल पांडाल सिंघम और कलम के राजाओं को परास्त किया। नरसिंह वर्णम महामल्ल की उपाधि परमेश्वरम लोकादित्य और एकलम्बन और राज्य और गुणभाजन की उपाधि महेंद्र वर्णम महाविलास प्रहसन ग्रंथ की रचना। एरिकामुड पोडोगियो प्राचीनम एलोफोरा जार दोनों हाथ दोनों तरफ हत्थेदार कम्बन तमिल रामायण या रामा रामावतारम की रचना और उरेरियो सूती वस्त्रों का केंद्र। अब आते हैं चालुक्य वंश पर। इसकी राजधानी बादामी थी। पुलकेश्वर प्रथम वास्तविक संस्थापक था चालुक्य वंश का। पुलकेशन द्वितीय सर्वाधिक योग और शक्तिशाली था चालुक्य शासकों में। 610 से 642 तक इन्होंने शासन किया। एहोला अभिलेख रचना का रवि कीर्ति, महिलाओं की नियुक्ति प्राय उच्च पदों पर। चंद्रादित्य की राजधानी विजय भट्टारिका ने अपने नाम से दो ताम्रपत्र लिखवाए। साहित्यिक साहित्यकार वारामिहिर बृहजातक पंच सिद्धांत बृहस्थिता दंडी काव्य काव्य दर्शन दस कुमार चरित दस कुमार चरित्रम अश्वघोष बुद्ध चरितम सौंदारतन सरिकार पूर्ण सरिपुत्र प्रकरण और हर्ष प्रियदर्शी रत्नावली नागानंद। प्राचीन साहित्य और इतिहासकार मिलिंद पन्हो नागसेन मालविकाग्निमित्रम कालिदास राजतरंगिणी कल्हण गीत गोविंद जयदेव पंचतंत्र विष्णु शर्मा सिद्धांत शिरोमणि भास्कराचार्य मिताक्षरा विज्ञानेश्वर और मतविलहन प्रशासन महेंद्र वर्मन पांड्य राज्य ईस्वी जीवन रेखा वेंगी नदी स्थिति कावेरी नदी के दक्षिण में राजधानी मदुरा छब्बीस ईस्वी पूर्व रोम का दूत का रोम भेजा मीनाक्षी मंदिर का निर्माण और इसमें जयंत वर्मन शासक जो था जो उसने वानमान की उपाधि ली। साहित्य और साहित्यकार और उनके साहित्य। पतंजलि महाभाष्य यास्क निरुत्तर कात्यायन वार्तिकी वात्स्यायन कामसूत्र कालिदास मेघदूत भवभूति उत्तर रामचरितमानस कुमार दास जानकी हरणम शूद्रक मृच्छकटिकम भरवी किरातु किरातार्जुनीयम वाणभट्ट कादम्बरी मेरुतुंग प्रबंध चिंतामणि भास स्वप्नदास वक्ता सर्वसम्मा कात्रन भास्कराचार्य लीलावती हिस्टोरिका हेरोडोटस इसे इतिहास का पिता भी कहते हैं। मुद्रा राक्षस विशाख दत्त अष्टाध्यायी पाणिनि ब्रह्म स्फुट सिद्धांत ब्रह्मपुत्र गुप्त और आर्यभट्टी या आर्यभट्ट। तो ये थे आज तीसरा पार्ट हमने आपको बताया। पहले दो पार्ट ऑलरेडी मैंने अपने यूट्यूब पर अपलोड कर लिया है, उसे आप देख सकते हैं। धन्यवाद।